नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, दिवाली की रात जरूर करें ये छोटा सा काम, साल भर बरसेगा पैसा। दिवाली की रात बहुत सारे लोग पूजा पाठ उपासना करते हैं और माँ की मनाने के लिए विशेष उपाय करते हैं। तो दोस्तों, ऐसे में दिवाली में माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए एक उपाय आपको जरूर करना चाहिए। दिवाली पर लक्ष्मी पूजन के बाद घर के सभी कमरों में शंख और घंटी आपको बजाना चाहिए। इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा, दरिद्रताएं बाहर चली जाती हैं और माँ लक्ष्मी घर में प्रवेश कर जाती हैं। दीपावली पर तेल का दीपक जरूर जलाएं। दीपक में आप जरूर एक छोटा सा उपाय अवश्य कर लें। दिवाली पर लक्ष्मी जी और गणेश जी की पूजा उत्तर या पूर्व दिशा में करें। पूजा करते समय पीले लाल कपड़े को आप पहनकर ही पूजा उपासना करें। दोस्तों, दिवाली पर आप जो है माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए उनके मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं। पीले या लाल कपड़े पहनकर माता की पूजा करना से माता प्रसन्न होती हैं। दिवाली के दिन घर के ईशान कोण में चांदी, तांबा या स्टील के बर्तन में पानी रख दें। यह पानी यम द्वितीया को तुलसी जी पर चढ़ाने से धन की प्राप्ति होती है। दिवाली के दिन पूजा के समय तिजोरी का मुंह उत्तर दिशा की ओर खोल कर रख दें और घर पर घी, सिंदूर, स्वास्तिक बनाएं, जिनसे कि धन धान बढ़ेगा। दिवाली के दिन सोने चांदी के गहने, सिक्कों और को केसर हल्दी का तिलक लगाकर लाल कपड़े में बांधकर घर में सौभाग्य बनाकर रहेगा। दोस्तों, दिवाली के दिन घर में मिट्टी के दिए जलाएं। ऐसा करने से घर का वास्तु दोष दूर होता है। दिवाली पर दिए जलाते समय ग्यारह, इक्कीस, इकतीस होने चाहिए, इन्हें बहुत ही शुभ माना जाता है। दिवाली पर घर में सुख सौभाग्य के लिए मुख्य दरवाजे पर रंगोली बनानी चाहिए। स्वास्तिक, ओम, लक्ष्मी चरण, गणेश जी, कमल, मोर आदि आकृति बनानी चाहिए। आम या पीपल के नए पत्तों की माला की वंदनवार द्वारा पर बांधें। देवगण इन पत्तों की भीनी भीनी सुगंध से घर में प्रवेश करते हैं। बंदरवार सजाने के बाद दरवाजे के आसपास शुभ लाभ लिखें, स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं। वास्तुशास्त्र के अनुसार दहलीज टूटी फूटी या खंडित नहीं होनी चाहिए। बेतरहीज दहलीज भी वास्तु दोष बढ़ाती हैं। ये बेहद ही मजबूत सुंदर हो, जहां दहलीज नहीं होती है वो वास्तु दोष माना जाता है। दिए मिट्टी के होने चाहिए। धनतेरस से भाई दूज तक अलग अलग तरीकों से दीप जलाने पर घर का वास्तु दोष मिट जाता है और सभी संकट समाप्त हो जाते हैं। घर में त्योहार के दौरान नमक या सेंधा नमक का पौधा लगाएं, जिससे घर के नकारात्मक ऊर्जा निकलती है। चुटकी भर हल्दी डालना और लाभप्रद होता है। घर में गुंगल या चंदन से वातावरण भी सुगंधित होता है।
दोस्तों, घर में सुबह और शाम को कपूर जलाएं और यह हर प्रकार के वास्तु दोष को समाप्त करेगा और इससे कई प्रकार के लाभों की प्राप्ति भी अवश्य होंगी। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।